यह कहानी है एक भूतहा घर की। गांव की छोटी सी कहानी है, सच्ची कहानी है। अगर आपके पास भी कोई सच्ची कहानी है तो आप हमारे चैनल को भेज सकते हैं। अगर आपकी कहानी हमारे चैनल को पसंद आती है तो हमारे चैनल की तरफ से एक गिफ्ट इनाम के तौर पर आपको दी जाएगी। आपके साथ अगर कोई ऐसी घटना घटी है जिससे आपके जीवन के देखने के जो नजरिए हैं वह बदल गए हैं, जो अलौकिक शक्ति है, परलौकिक शक्ति है, पारलौकिक घटनाएं हैं, इनमें आपकी रुचि बढ़ गई हो, या आपको लगता है कि भूत प्रेत पिचास डाकन होते हैं, जीवन में ऐसी घटनाएं घटती है, तो आप हमारे चैनल को आप अपनी कहानी हमें भेज सकते हैं। हमारी कहानी आप सुने, लोगों को सुनाएं, शेयर करें वीडियो, चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए जानते हैं हम इस घर के बारे में जिसे लोग गांव में भूतहा घर के नाम से जानते हैं। यह कोड़ी गांव की कहानी है। यहां कई सालों से एक घर जो बंद पड़ा हुआ है। बच्चे भी यहां जाते हुए डरते हैं और बूढ़े भी यहां जाते हुए डरते हैं। जब भी कोई वहां से गुजरता है तो उसे कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। कभी बच्चे की रोने की आवाजें सुनाई देती है, कभी किसी महिला की हंसने की और गुनगुनाने की आवाज सुनाई देती है, पायलों की झनकार सुनाई देती है। जब भी कोई वहां रात में गुजर जाए तो सिहरन पैदा हो जाती है। ऐसी डरावनी हंसी और डरावनी आवाजें वहां से सुनाई देती है। कहते हैं शहर में रहने वाला एक परिवार छुट्टी में गांव आया हुआ था। उसका एक लड़का बहुत ही शरारती था। वह बहुत शरारत किया करता था। दोपहर का समय था, गांव में सन्नाटा पसरा हुआ था, क्योंकि गांव में दोपहर में अधिक कोई काम नहीं करता और सब आराम से सोते हैं या बैठे रहते हैं अपने अपने घरों के अंदर। इसीलिए गांव के में दोपहर का समय था, सन्नाटा पसरा हुआ था पूरे गांव में। परंतु शहर का लड़का होने के कारण उसे मन नहीं लग रहा था घर के अंदर, जिसके कारण वह खेलने के लिए गांव में निकल पड़ा। खेलते खेलते वह लड़का उसी घर के पास पहुंच गया। उसे कुछ गुनगुनाने की आवाज सुनाई पड़ी तथा पायल छनछनाने की आवाज सुनाई दी। शरारती होने के कारण वह लड़का उस घर में घुस गया। घुसने के बाद दरवाजे अपने आप बंद हो गए। यहां घर वाले का बुरा हाल हो चुका था। लोग उसे खोज रहे थे। शाम हो चुका था, लेकिन लड़का कहीं मिल नहीं रहा था। घर वाले खोजते खोजते परेशान हो गए। फिर उन्हें एहसास हुआ कि उनका लड़का काफी शरारती है, हो सकता है खेलते खेलते उस घर में चला गया हो।
बहुत सारे लोग घर की तरफ चल पड़े, घर गए, दरवाजा बाहर से अंदर से बंद था। घर को, दरवाजे को तोड़ा गया। दरवाजा टूटने के बाद देखा वह लड़का पूरा तेल में सना हुआ और बेहोश पड़ा हुआ था। लड़के को उठाकर घर लेकर जाया गया। वहां जाकर झाड़ फूक करने वाले जो साधु होते हैं उसे बुलाया गया। जब झाड़ फूक की प्रक्रिया शुरू हुई तो लड़का बार बार उठता, जोर से चिल्लाता, गाने गाता तथा फिर बेहोश हो जाता। ऐसी कई घटनाएं घट रही थी। लोग परेशान हो गए। फिर जो झाड़ फूक करने वाला भगत होता है उसने फिर उस पर पानी के छींटे मारे, मंत्र फूके। कई सारे मंत्र फूकने के बाद उसके बाल पकड़कर बहुत सारे हिलाया गया उसे बहुत जोर जोर से। बच्चा के शरीर से भूत निकलकर भाग गया। फिर उस बच्चे ने बताया कि उसके साथ ऐसी कौन सी घटना घटी। बच्चे ने कहा, जैसे ही मैं उस घर के अंदर गया, दरवाजा अपने आप बंद हो गया। एक महिला वहां पर बैठकर गुनगुनाते हुए अपने बाल को संवार रही थी और एक गोद में छोटा सा बालक था, बच्चा, जिसे वह सहला रही थी, थपथपा रही थी। मैं उससे कुछ पूछने वाला था कि एकाएक मैं बेहोश होकर वहां गिर पड़ा। उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं, मेरी आंखें यहां खुली, मुझे पता नहीं यहां क्या चल रहा है। तब साधुओं को ले जाकर, भक्तों को ले जाकर उस घर को बांध दिया गया तथा पूजा पाठ की गई। तब से वहां पर शांति हो गई और उस गांव में ऐसी घटनाएं घटनी बंद हो गई। मेरी कहानी आपको कैसी लगी, आप अवश्य लोगों को सुनाइएगा, इसे शेयर करिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। अगर आपके पास कोई कहानी है तो हमें सुना सकते हैं, हम आपकी कहानी लोगों को सुनाएंगे और हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दी जाएगी। तब तक के लिए वीडियो देखिए और मजा करिए। धन्यवाद।